नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग Mudde Ki Baat कार्यक्रम में एक बेहद चर्चित मुद्दे पर बातचीत करने वाले हैं। सामने आप पैनल पर देख रहे होंगे क्या है चीन की wolf warrior कूटनीति, है ना। तो चीन एक महत्वपूर्ण कूटनीति को कैरी कर रहा है। ये कौन सी कूटनीति है और इसका मतलब क्या होता है, इस कूटनीति के माध्यम से चीन का इरादा क्या है, इंटेंशन क्या है, इसके बारे में आज की चर्चा में हम समझेंगे। लेकिन इससे भी पहले हमें ये जानने की आवश्यकता है कि भाई इस कूटनीति के बारे में आखिर आजकल क्यों चर्चा का बाजार गर्म है, है ना। क्या हमने नाम बोला उस कूटनीति का, तो wolf warrior कूटनीति, ठीक है। यानी कि आज, आज के संदर्भ में, यानी कि आज के संदर्भ में इस चर्चा के कॉन्टेक्स्ट में इसकी पृष्ठभूमि को भी समझने की आवश्यकता हो जाती है। इसकी पृष्ठभूमि के बारे में मैं, मैं आपको बताऊं तो दोस्तों ये, अ, आपको मैं जानकारी दे दूं कि चीन के कम्युनिस्ट पार्टी का यानी कि सीसीपी, इसकी एक बैठक आयोजित की जा रही है। कल से इसकी शुरुआत हो गई है, लगभग एक सप्ताह तक इस दल का सीसीपी की बैठक का आयोजन होना है और इसी बैठक में इसका निर्णय लिया जाएगा कि चीन के सीसीपी में जो जनरल सेक्रेटरी का पद होता है, जो महासचिव का पद कहलाता है सीसीपी यानी कि चाइना कम्युनिस्ट पार्टी, है ना, इसके अंतर्गत एक तो जनरल सेक्रेटरी का पद और दूसरा जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनने वाले हैं चीन के, उसके नाम की घोषणा इसी बैठक में की जाने वाली है, है ना। और इस कंटेक्स्ट में आज की यह चर्चा अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाती है और इसी के कंटेक्स्ट में, इसी के संदर्भ में आगे हम बताएंगे कि आखिर जो wolf warrior कूटनीति है, यह कूटनीति किस तरीके से इस पूरे विषय से एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, एक दूसरे से संबंधित है। क्लियर? आइए शुरुआत करते हैं। चीनी साम्यवादी दल की बैठक शुरू हो गई है, इसके बारे में मैंने अभी जानकारी दे दी। इस बैठक में शी जिनपिंग, शी जिनपिंग को एक बार फिर चीनी राष्ट्रपति का पद मिलने की संभावना जताई जा रही है। वर्तमान में चीन के जो प्रीमियर हैं, चीन के जो सर्वे सर्वा हैं कहें या फिर प्रेसिडेंट कहें, जो भी कहें, वो कौन है? तो शी जिनपिंग है। शी जिनपिंग के संदर्भ में हाल के समय में एक अफवाह कहें या फिर एक स्थिति देखी गई थी समाचारों में, समाचार चैनलों पर एक घटना आ रही थी कि भाई शी जिनपिंग को हाउस अरेस्ट कर लिया गया है, इनको नज़रबंद कर दिया गया है, है ना। एससीओ की बैठक में शामिल होने के लिए गए थे और वहां से लौटने के बाद इनको नज़रबंद कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद एक लंबे समय तक ये एक विचार विमर्श का दौर रहा कि भाई यदि ये नज़रबंद हो जाएंगे तो फिर चीन का नेतृत्व किसको मिलेगा, क्या होगा, दिस डेट, वो भी एक लंबे समय तक वो स्थिति बनी रही। लेकिन इस बीच अब फिर से जो यह एक नया जो विचार है, नया जो यहाँ पर एक वह विमर्श यहाँ पर ये बता रहा है कि भाई शी जिनपिंग का जो महत्व है, शी जिनपिंग की जो वरीयता है चीन में, वह अभी कमी उसमें होने की गुंजाइश नहीं है, है ना। यानी कि इनको जो महत्व मिला हुआ है, इनका महत्व वर्तमान में भी है और आगे भी बने रहने की संभावना है। और इसी का संकेत यहाँ पर मिल रहा है कि इनको फिर से राष्ट्रपति पद देने की बात की जा रही है। क्लियर? यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि शी जिनपिंग के प्रभाव का व्यापक विस्तार हुआ है, है ना। देखो यहाँ पर एक चीज आपको मैं ध्यान दिला दूं कि चीन में सामान्य तौर पर होता यह है कि जो राष्ट्रपति होते हैं या फिर जो जनरल सेक्रेटरी होता है सीसीपी का, चाइना कम्युनिस्ट पार्टी का, वह लगातार यदि दो बार पद पर रहता है, मान लो कि पाँच पाँच साल का पद यदि उसने ग्रहण किया, तो फिर वह एक परंपरा के अनुसार वह अपने पद से फिर हट जाता है और दिन फिर एक नया व्यक्ति जो है पद पर आसीन होता है, उसकी नियुक्ति की जाती है। सामान्य तौर पर यह एक परंपरा रही है, लेकिन इस बार जो है इस परि इस परंपरा से एक इतर की स्थिति देखी जा रही है। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि डेंग डेंग जियाओपिंग, है ना, नाम चीन के जो लोग होते हैं उनका नाम थोड़ा सा अजीब होता है, एनीवे, तो डेंग जियाओपिंग जो है एक ऐसे व्यक्ति रहे थे, ऐसे प्रीमियर रहे थे, या इन्होंने अपने पद पर लगातार दो बार पद धारण किया था, पाँच पाँच वर्ष का पद धारण किया, और उसके बाद फिर इन्होंने ही इस परंपरा की शुरुआत की कि भाई अब हम इस पद पर नहीं रहेंगे, अब दूसरे व्यक्ति को यह पद ग्रहण करना चाहिए। और इनके बाद फिर आए जियांग जेमिन, और इनके बाद फिर आए हू जिनताओ, ठीक है ना। तो कहने का मतलब यह है कि ये सभी जो व्यक्ति थे ये पाँच पाँच साल का कार्यकाल दो बार लेने के बाद फिर वो अपने पद से हट गए और फिर जो थर्ड पर्सन है, तीसरा व्यक्ति जो है वो फिर उस पद को सुशोभित किया। लेकिन जो शी जिनपिंग है, इनके कंटेक्स्ट में, इनके टेन्योर में यह जो परंपरा है, यह परंपरा अब क्या हो रही है, तो फिर यह परंपरा अब समाप्त हो रही है। अब लगातार तीसरी बार इनको इस पद पर बैठाने की बात की जा रही है और यह अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। आर्थिक, सामाजिक और प्रशासनिक स्तर पर इन्होंने नियंत्रण की कोशिश की है। कहाँ पर? तो चीन में, है ना। बीते कुछ समय से इन्होंने जो एक रुख अपनाया है चीन में, एक तरीके से अथॉरिटेरियन शिप की जो व्यवस्था इन्होंने अपनाई है, इसको यहाँ पर मद्देनजर रखते हुए ध्यान में रखने की आवश्यकता है कि किस तरीके से चीन के हर पहलू पर, है ना, चीन के हर संदर्भ में इन्होंने अपना एक प्रभाव छोड़ा है और उसी का एक नतीजा है wolf warrior कूटनीति, ठीक है ना। wolf warrior कूटनीति का मतलब ये हुआ कि जो राजनयिक हैं चीन में, या चीन के जो भी राजनयिक हैं, चीन में नहीं बल्कि चीन के जो भी अधिकारी हैं, चीन के जो भी राजनयिक हैं, वो एक तरीके से कहा जा सकता है कि आक्रामक, आक्रामक और टकराहट का रुख अपनाने पर बल, है ना। बात समझ में आ रही है कि आक्रामक रुख वो अपनाते हैं कौन? तो चीन के जो राजनयिक हैं या फिर चीन के जो अधिकारी हैं वो, और टकराहट का रुख यानी कि वो कन्फ्रंटेशन कर सकते हैं, आक्रामक रुख भी अपनाएंगे और टकरा भी सकते हैं यदि स्थिति यदि विपरीत रहेगी तो। क्यों ऐसा रुख, क्यों और कब ऐसा रुख? इसलिए कि चीन की प्रतिष्ठा को वो बहुत महत्व देना चाहते हैं। चीन की प्रतिष्ठा को महत्व देने के लिए वह किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं और इसके लिए वह किसी से लड़ भी सकते हैं, किसी के साथ भी वो टकरा भी सकते हैं। ऐसी जो एक कूटनीति है, ऐसी जो टेंडेंसी है, इसी को यहाँ पर wolf warrior कूटनीति की संज्ञा दी गई है। कहने का मतलब यह है कि वर्तमान में शी जिनपिंग के नेतृत्व में जो वहाँ के अधिकारी हैं, जो वहाँ के राजनयिक हैं, वह इस टेंडेंसी को, इस प्रवृत्ति को अपना रहे हैं कि चीन की प्रतिष्ठा के लिए हम कुछ भी करने को तैयार हैं, चीन की प्रतिष्ठा पर हम आंच आने नहीं देंगे, बेशक इसके लिए हमें किसी भी।
देश के अधिकारी से, किसी भी देश के शासन से, प्रशासन से हमें क्यों नहीं टकराना पड़े। बात समझ में आ रही है ना? तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर यह जो नीति है, यह नीति महत्वपूर्ण हो गई है। अब आप समझ रहे होंगे कि जो अभी तक मैंने बात की शी जिनपिंग के कॉन्टेक्स्ट में कि इन्होंने किस तरीके से अपने प्रभाव को व्यापक करने की कोशिश की है। पहली बात तो यह कि ये अथॉरिटेरियन अप्रोच को अपना रहे हैं, है ना। दूसरी बात यह कि ये अपने माध्यम से आर्थिक, सामाजिक और जो भी वैदेशिक संबंध है चीन का, उस पर ये अपना प्रभाव छोड़ रहे हैं। और बड़ी बात यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊं कि ये एकदम ये कहा जा सकता है कि चीन के जो भी महत्वपूर्ण संस्थान हैं, जो भी जैसे कि विश्वविद्यालय है ना, तो विश्वविद्यालयों में ये सीसीटीवी लगवा रहे हैं। इसका कारण यह है कि वे नहीं चाहते कि विदेशी विचारधारा का प्रचार प्रसार चीन में हो, है ना। वो मानवाधिकार संरक्षण, मानवाधिकार के जो भी नेतृत्वकर्ता हैं, जो भी समर्थक हैं, उनको पीछे धकेलने की कोशिश करते रहे हैं। और इसके अलावा जो भी चीन की सेना में जो भी महत्वपूर्ण पद होते हैं, महत्वपूर्ण अधिकारी होते हैं, उनको भी वो अपने नियंत्रण में रखते रहे हैं। तो ये सारी जो स्थितियां हैं, ये सारी स्थितियां शी जिनपिंग के टेंडेंसी को, चीन शी जिनपिंग के शासन करने की प्रवृत्ति को दर्शाती हैं, है ना। और इसी के कंटेक्स्ट में जो wolf warrior की कूटनीति है, इसका जो एक ऑब्जेक्टिव है, यह ऑब्जेक्टिव यहाँ पर दिखता है। चीन की विचारधारा को वे चाहते हैं कि हम किसी भी स्तर पर प्रचारित और प्रसारित करें, है ना। चीन की विचारधारा यानी कि एट प्रेजेंट जो इनकी विचारधारा है उसी को प्रचारित और, और प्रसारित करने की कोशिश वो करते हैं और अपने हितों की सुरक्षा को वो महत्व देने पर बल देते हैं, है ना। बात समझ में आ रही है? किस तरीके से वे अपने प्रभाव को एकदम व्यापक तौर पर प्रचारित और प्रचारित कर रहे हैं। भविष्य में दुनिया को व्यापक स्तर पर प्रभावित करने की भी उनकी नीति है, है ना। देखो यहाँ पर एक चीज समझने की आवश्यकता है कि भाई जब हम चीन की बात कर रहे हैं, है ना, तो यहाँ पर कुछ ऐसे भी पहलू हैं जो कि इससे इतर यहाँ पर समझने की जरूरत है। जैसे कि अमेरिका, चीन और अमेरिका के बीच का जो एक संबंध है वह शत्रुतापूर्ण संबंध रहा है, वह तनावपूर्ण संबंध रहा है। चीन और अमेरिका के बीच में आपने ट्रेड वार का नाम सुना होगा या फिर व्यापार युद्ध का नाम सुना होगा।
है ना। इसके अलावा इसके अलावा जब कोविड नाइन्टीन का दौर शुरू हुआ तो चीन पर यह आरोप लगने लगा कि इसी के माध्यम से या इसी की प्रयोगशाला से यह जो विषाणु है, इस विषाणु का प्रसार पूरी दुनिया में हुआ, है ना। तो चीन पर इस तरीके के भी आरोप लगे। बात समझ आ रही ना? तो ऐसे में यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती हैं समझना कि भाई किस तरीके से चीन अपने महत्व को दर्शाने की कोशिश कर रहा है पूरी दुनिया के सामने, और इसी के लिए चीन जो है इस तरीके की कूटनीति को अपनाने की बात करता है, क्योंकि वह चाहता है कि अपने हितों की सुरक्षा को हम महत्व दें, है ना। तो ये जो कुछ स्थितियां हाल के समय में देखी गई हैं वैश्विक परिप्रेक्ष्य में, चीन की जो स्थिति को लेकर करके एक आलोचना के कुछ बिंदु देखे गए हैं, इसी के कारण भी चीन ने इस तरीके की कूटनीति को अपनाने पर जोर दिया है, है ना। आगे बात करते हैं तो भविष्य में इसने कोशिश की है कि हम न केवल आर्थिक स्तर पर बल्कि तकनीकी स्तर पर भी हम दुनिया को प्रभावित करें, दुनिया को अपने नियंत्रण में लाने की कोशिश करें। क्लियर? ये सारी बातें यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है। लेकिन जब हम चीन की बात करते हैं तो चीन के साथ में भारत का जो संबंध है, भारत के साथ में चीन का जो एक तनावपूर्ण माहौल है, उसकी चर्चा हम कैसे नहीं कर सकते, है कि नहीं? तो यहाँ पर देखो दो बातें हैं कि जहां हम चीन के वर्तमान नेतृत्व के प्रवृत्तियों की हम बात कर रहे हैं, यानी कि शी जिनपिंग का जो अप्रोच है, चीन का वर्तमान में जो एक वहाँ के प्रशासन की जो स्थिति है उसको यदि हम देखें तो उसके अगेंस्ट में जो भारत है, भारत की जो स्थिति है वह कहीं अलग है। भारत लोकतंत्र को महत्व देने वाला देश है, लोकतंत्र को वरीयता देने वाला देश है, है कि नहीं? भारत जो है रूल ऑफ लॉ, यानी कि जो विधि का शासन है, विधि के शासन को महत्व देने वाला देश है। भारत जो है मानवाधिकार का बहुत बड़ा हिमायती देश है, है कि नहीं? तो इस दृष्टिकोण से यदि हम देखें तो चीन और भारत के बीच में एक बहुत बड़ा अंतराल, बहुत बड़ा गैप दिखता है, जो कि निकट भविष्य में तो पाटने से रहा है ना। तो इस संदर्भ में यहाँ पर हमें चीन की जो वर्तमान में वस्तु स्थिति है और आगे आने वाले समय में यह किस तरीके से अपनी भूमिका निभा सकता है, इस पर हम समझ सकते हैं कि यदि अभी वर्तमान में जो शी जिनपिंग का शासन है और यही शासन आगे कंटिन्यू रहता है, अगले पाँच साल तक फिर से वे शासन की बागडोर संभालते हैं, तो यह समझा जा सकता है कि यह वैश्विक परिप्रेक्ष्य में और भारत के परिप्रेक्ष्य में यह एक चुनौती के रूप में देखा जा सकता है।
है ना। और इस संदर्भ में भारत को भी विचार करने की आवश्यकता होगी कि भारत अब चीन के साथ अपनी कूटनीति, अपनी diplomacy को किस तरीके से परिस्थिति के अनुसार वह परिवर्तित करे, है ना। तो आज की चर्चा में हमने इन सभी बिंदुओं को समझने की कोशिश की। wolf warrior कूटनीति का मतलब क्या हुआ, चीन ये कूटनीति क्यों अपना रहा है, किन परिस्थितियों में यह इस कूटनीति को महत्व दे रहा है, शी जिनपिंग किस तरीके से पूरे चीन में अपना महत्व प्रचारित और प्रसारित कर रहे हैं, इन सभी बातों का जिक्र हमने आज की चर्चा में किया। इसी चर्चा के आधार पर आप ये सवाल देख लीजिए, ये सवाल हल करने की कोशिश कीजिए अपने स्तर पर। टॉप क्वेश्चन है कि चीन अपने नए नेतृत्व में और अधिक प्रभावशाली रूप अपनाने की योजना में है, तर्क सहित चर्चा कीजिए, है ना। सवाल बहुत ही सिंपल है कि चीन अपने नए नेतृत्व में, नया नेतृत्व यानी कि शी जिनपिंग का थर्ड टेन्योर, है ना, जो कि अब इसी वीक में संभावित तौर पर वह घोषित भी हो जाएगा, अधिक प्रभावशाली रूप अपनाने की योजना में है। किस तरीके से वह और अधिक प्रभावशाली रूप अपनाएगा, वर्तमान में क्या स्थितियां हैं, आगे आने वाले समय में क्या कुछ हो सकता है, इन सभी का जिक्र आप इस उत्तर में कर सकते हैं। तो आज के Mudde Ki Baat चर्चा में हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी और Mudde Ki Baat कार्यक्रम में किसी और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.